आज 15 दिसंबर 2021 के haryana current Affair इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो पढ़ना। अगर आप लोग मुझसे पढ़ना चाहते हो दोस्तों Unacademy पे, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए मेरे प्रोफाइल लिंक पे क्लिक कीजिएगा। हर रोज़ रात को 8 बजे आपको मेरी नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर की क्लास Unacademy पे मिलेगी। Star IQ कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको अगर कोई यहाँ पे कोर्स परचेज करना है तो डायरेक्ट 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। दोस्तों कल आपसे सवाल किया था, उसका सही जवाब क्या होगा? हरियाणा के किस व्यक्ति को best writer of the year 2021 award से सम्मानित किया गया है? तो इस सवाल का सही आंसर था सचिन राणा हीरो, यानी कि इस सवाल का बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ओके था। आज का पहला सवाल क्या होगा कि हरियाणा के किस जिले में डोमेस्टिक एयरपोर्ट बनाया जाएगा? हरियाणा के जो जिला है उसका नाम है अंबाला। अंबाला जिले के अंदर जो है डोमेस्टिक एयरपोर्ट बनाया जाएगा। सी वाला ऑप्शन इस सवाल का बिल्कुल ठीक है। वैसे तो मैं अगर कहूं कि इस एयरपोर्ट बनाने की बात साल 2020 में कर ली गई थी, मतलब स्टार्ट हो गई थी बात, और केंद्र सरकार का जो सिविल एविएशन डिपार्टमेंट है उसके मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की तरफ से 40 करोड़ रुपए की अभी रिसेंटली इसको मंजूरी दी गई है। मतलब पहले घोषणा 2020 में हो गई थी, लेकिन मतलब बजट कोई पास नहीं हुआ था, तो अभी रिसेंटली 40 करोड़ रुपए की मंजूरी मिली है। इसी राशि से एयरफोर्स स्टेशन के ठीक के साथ नया टर्मिनल भी बनाया जाएगा और जहां से विमान के लिए यात्रियों को टैक्सी वे पर ले जाया जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी अंबाला के अंदर एयरबेस तो है ही, आपको पता ही है। लास्ट ईयर 29 तारीख की बात है, उनतीस जुलाई, 29 जुलाई 2020 को जो है ना यहाँ पे 5 राफेल आए थे फ्रांस से, शायद आपको याद होगी वो बात। और अभी आप लोगों को ये बात भी याद रखनी है, यहाँ पे डोमेस्टिक एयरपोर्ट बनने की घोषणा हुई है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अंबाला के बारे में आप लोग काफ़ी सारी बातें जानते भी होंगे, जैसे अंबाला को आप लोग ट्विन सिटी के नाम से जानते हैं, अंबाला को ही आप लोग मिक्सी सिटी के नाम से पुकारते हैं, ठीक है ना। अंबाला को ही आप लोग अपरेटस सिटी, अंबाला को ही आप लोग साइंस सिटी। एक आप लोगों ने नाम सुना होगा सुचेता कृपलानी का। सुचेता कृपलानी भारत में किसी भी राज्य की सबसे पहली मुख्यमंत्री बनी थी, जो कि यूपी की थी, पहली महिला मुख्यमंत्री कहिएगा। एक आप अंबाला कैंट से सुषमा स्वराज को जानते होंगे। सुषमा स्वराज का नाम अब आप इसलिए जानते हैं क्योंकि इनको रिसेंटली मरने के बाद में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इनकी तरफ से इनकी बेटी बांसुरी स्वराज ने ये पुरस्कार या ये इनाम लिया था भारत के माननीय राष्ट्रपति जी द्वारा। और आपको क्या याद रखना है, और याद रखना है कि अंबाला कैंट का जो बस स्टैंड है ना, उसका नाम 14 फरवरी के दिन, 14 फरवरी 2020 के दिन सुषमा स्वराज के नाम पे ही रख दिया गया। तो वो पॉइंट भी आप लोगों को याद रखना है। और पॉइंट आप लोगों को अंबाला से ये याद रख लेने हैं कि अंबाला के अंदर एक फुटबॉल मैदान है जिसको रिसेंटली फीफा ने अप्रूव किया है, मैंने पढ़ाया था आपको, और वो अप्रूवल जो है ना 2024 तक रहेगा। इटली से टर्फ मंगवा के यहाँ पे बिछाई गई है।
और यहाँ पे खेलो इंडिया यूथ गेम भी होने वाले हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम की एग्जैक्ट तारीख अब तक की घोषणा हुई है 5 से 14 फरवरी तक होंगे। और खेलो इंडिया यूथ गेम का जो फुटबॉल वाले गेम है ना वो यहाँ अंबाला के अंदर ही होंगे। बाकी हालांकि 90% तो पंचकुला में हो ही जाएंगे, लेकिन हॉकी के जो गेम है वो चंडीगढ़ और शाहबाद में, और फुटबॉल वाले गेम जो है ना वो अंबाला के स्टेडियम में आयोजित करवाए जाएंगे। तो काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। अंबाला अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण डिस्ट्रिक्ट भी है। इसको आप लोग आम की पैदावार ज़्यादा होने की वजह से इसका नाम अंबाला, या माता अंबिका की वजह से, या अंबा नामक राजपूत राजा की वजह से इसका नाम अंबाला पड़ा है। ऐसे अलग अलग इतिहासकारों के अलग अलग मत है, लेकिन महत्वपूर्ण जिला है, ज़रूर आपको याद रखना है। बात आती है अगली, अनुसूचित जाति वित्त एवं विकास निगम ने नवंबर माह में कितने लाभार्थियों को 719.13 लाख की वित्तीय सहायता प्रदान की है? तो वित्तीय सहायता प्रदान की है 1070, यानी कि इस सवाल का बी वाला ऑप्शन जो है ना वो बिल्कुल ठीक रहेगा। 1070 लाभार्थी है, इनको 719.13 लाख की वित्तीय सहायता दी है अनुसूचित वित्त एवं विकास निगम ने नवंबर महीने के दौरान। इनमें शामिल कौन कौन है? डेयरी फार्मिंग है, भेड़ पालन वाले हैं, सुअर पालन और झोटा बग्गी वाले हैं, ऊंट गाड़ी वाले, खच्चर गाड़ी चलाने वाले, ये लोग इसमें शामिल है। ऐसे लोग जो है अनुसूचित जाति के लोग तकरीबन 1070 लाभार्थी है जिनको इतने पैसे देके वित्तीय सहायता प्रदान की गई है। इनमें कृषि एवं संबंधित क्षेत्रों के कुल 600 लाभार्थियों को 336.86 लाख, औद्योगिक क्षेत्र के 23 लाभार्थियों को 11.55 लाख की वित्तीय सहायता दी गई है और व्यापार एवं व्यापार के क्षेत्र में तीन सौ चौरासी लाभार्थियों को 308.97 लाख रुपए की वित्तीय सहायता दी गई है। ये बात आपको यहाँ से याद रखनी है। अगला सवाल हमारा क्या है, इसका आप स्क्रीनशॉट भी अपने पास रख सकते हैं कि किन किन लोगों को ये वित्तीय सहायता दी गई है। आपके लिए शॉर्ट में आपको ये स्क्रीनशॉट या ये फोटो काम आएगी रिवीजन करने के लिए। रेवाड़ी के नेशनल हाईवे 48 से जोड़ने वाले बावल व भाडावास रोड के लिए हाल ही में एनसीआर ने कितने करोड़ का बजट पास किया है? एनसीआर ने रिसेंटली जो है ना बजट पास किया है टोटल 80 करोड़ का, यानी कि सवाल का डी वाला ऑप्शन जो है ना वो बिल्कुल ठीक रहेगा। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहने वाला है। एक्चुअली एनसीआर के इस बजट से क्या हो जाएगा, इस बजट से पास करने से ये जो रास्ता है वो काफ़ी छोटा पड़ जाएगा, मतलब बहुत लंबा रास्ता है, उस जैसे तकरीबन आधे घंटे का समय बचेगा। अगर मैं पूरा विस्तार से बताऊं तो नेशनल हाईवे 48 को जोड़ने वाले रेवाड़ी शहर के प्रमुख बावल रोड को फोर लेन में तब्दील किया जाएगा। इसका शिलान्यास वैसे 26 नवंबर को जो है ना मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी कर चुके हैं, लेकिन इसकी आगे की बात अगर कर रहे हैं हम लोग तो हरियाणा सड़क एवं पुल विकास निगम की तरफ से एनसीआर जो बोर्ड है ना, इसको दोनों सड़कों के लिए एनसीआरटी बोर्ड के पास में बजट पूरा भेजा गया था, एनसीआर ने इसे पास कर दिया। एनसीआर को तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते ही होंगे, ठीक है ना। एनसीआर जो है ना आपका ये कैपिटल रीजन है, या इसको आप लोग कह सकते हो एनसीआर का मतलब क्या होता है, नेशनल कैपिटल रीजन। इसके अंदर तकरीबन तकरीबन यूँ कहिएगा पचपन हज़ार से भी ज़्यादा स्क्वायर किलोमीटर का एरिया जो है ना अंडर आता है, जिसमें से हरियाणा, यूपी, राजस्थान का एरिया जो है ना कवर आता है, ठीक है। चलिए जी आगे बढ़े हम लोग। हाँ, एक बात और है कि जैसे मैंने अभी कहा ना कि रास्ता छोटा हो जाएगा, तो अभी दिल्ली जयपुर हाईवे से शाहजहाँपुर मार्ग होते हुए रेवाड़ी शहर तक पहुंचने में एक घंटे से ज़्यादा समय लगता है। और अगर ये फोर लेन बन जाएगा तो बावल रोड पर बनीपुर चौक से रेवाड़ी शहर तक आने में 45 मिनट लगते हैं। सड़क निर्माण पूरा होने से केवल ही 15 मिनट लगेगा, मतलब 30 मिनट का रास्ता छोटा हो जाएगा। किस यूनिवर्सिटी के टैगोर सभागार में मिश्र धातु निगम लिमिटेड मिधानी के तत्वाधान में आज़ादी का अमृत महोत्सव वर्ष के तहत सात दिवसीय सुरक्षा उपकरण प्रदर्शनी की शुरुआत की गई है? इस यूनिवर्सिटी का नाम है एमडीयू, यानी कि महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी। वहाँ पे जो है ना ये टैगोर सभागार में जो एक बुलेट प्रूफ जैकेट है उसका भी दिखाया गया है। ये बुलेट प्रूफ जैकेट अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट मानी गई है अब तक की इस प्रदर्शनी में। अगर इसमें ए के फोर्टी सेवन की गन से भी गोली लगी है तो भी कोई असर नहीं करेगी। और ये बुलेट प्रूफ जैकेट या एक कवच इस प्रकार का बनाया गया है ताकि सैनिकों को इसको पहनने के बाद में जब रणभूमि में उतरते हैं तो ज़्यादा वजनी भी ना लगे और ज़्यादा थोड़ा अनेजी सा भी ना, असहनीय ना लगे, तेज़ी से लड़ भी सके वो। एमडीयू के टैगोर सभागार में मिश्र धातु निगम लिमिटेड के तत्वाधान में ये सात दिन की जो है ना प्रदर्शनी स्टार्ट की गई है, 19 दिसंबर तक चलेगी। इसका उद्घाटन किया है कुलपति के प्रोफेसर राजवीर सिंह ने। ये इंपॉर्टेंट है आपको याद करने के लिए। और आपको मिश्र धातु के बारे में पता होना चाहिए, इसके अध्यक्ष का नाम क्या है, डॉक्टर एस के झा है। इसकी स्थापना 1973 में की थी भारत के रक्षा मंत्रालय द्वारा। हैदराबाद के कंचन बाग में मिधानी की एक यूनिट है, उसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी के अंदर की गई थी। अगला सवाल, इस बार हरियाणा में कौन सी गीता जयंती मनाई गई है? इस बार हरियाणा में गीता जयंती इक्यावन सौ उनसठवीं गीता जयंती मनाई गई है। डी वाला ऑप्शन सही है। ये वही वटवृक्ष है जिसके नीचे भगवान श्री कृष्ण ने उपदेश दिया था गीता का अर्जुन को। बहुत महत्वपूर्ण है। देखो वैसे तो इसकी कोई तारीख फिक्स नहीं है, लेकिन आप लोगों ने अभी एकादशी के बारे में सुना होगा, कल ही के दिन मोक्षदा एकादशी। इसी मोक्षदा एकादशी के आ, मतलब दिन ही गीता जयंती मनाई जाती है और इस बार ये इक्यावन सौ उनसठवीं जयंती थी। ये कलयुग श्री कृष्ण के स्वर्ग गमन के 36 वर्ष बाद में स्टार्ट हुआ था। और अगर देखा जाए तो पुरातत्व राजेंद्र सिंह के मुताबिक कलयुग जो है ना वो अब इक्यावन सौ तेईस साल हो चले हैं। इक्यावन सौ तेईस साल में 36 जोड़ते हैं तो इक्यावन सौ उनसठवीं जयंती मनाई गई है। मुख्यमंत्री जी ने भी यही घोषणा की थी इक्यावन सौ उनसठवीं जयंती इस बार हम लोग मनाएंगे। तो आपसे सवाल डायरेक्ट डायरेक्ट पूछा जा सकता है, तो करके मैंने भी बना दिया, आपको याद करना है।
बात एक गीता के अंदर टोटल 700 श्लोक है, अभी तक यही माना गया है, तो ये भी पॉइंट आपको यहाँ से याद रखना है। भीष्म पर्व में आती है, महाभारत के भीष्म पर्व में गीता के बारे में जिक्र है। चलिए इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आपके लिए क्वेश्चन है कि हाल ही में harnaaz sandhu ने miss universe का खिताब जीता है, कहाँ की रहने वाली है, विस्तार से बता सकते हैं तो बताइएगा आप लोग। धन्यवाद, कल फिर मिलूंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ में, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। रात को आप लोग हर रोज़ लाइव मुझसे ज़रूर जुड़िएगा 9 बजे। धन्यवाद।